तो देखिए research मीन्स, देखिए पहली बात क्या है कि research का मीनिंग क्या होता है कि वो चीज़ जो आपके पास पहले ही थी, पहले ही थी लेकिन उसको फिर से सर्च किया गया, ठीक है। आप देखिए research means to find out something new on the topic that already existed, यानी कि जो टॉपिक आपके पास पहले से ऑलरेडी है लेकिन उसमें कुछ नया, ठीक है, कुछ नया, नई चीज़ उसको फाइंड करने के लिए हम research करते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई टॉपिक पहले से है, कुछ चीज़ पहले से है, लेकिन हमें उसमें कुछ और नई चीज़ को खोजना है, नई चीज़ को देखना है, तो उसे हम क्या कहते हैं, research कहते हैं। The word research is derived from the Latin word which means to know. अब देखिए जो research का वर्ड का जो, जो research वर्ड है वो लैटिन वर्ड से लिया गया है, जिसका मतलब है टू नो, यानी कि हिंदी में इसे कहते हैं जानना, है ना, किसी के बारे में कुछ जानना उसे कहते हैं research. ये लैटिन शब्द है। The word research is made up of two terms. अब देखिए जो research है वो दो शब्दों से मिलके बना है, दो वर्ड से मिलके बना है। पहला है री, दूसरा है सर्च। री का मीनिंग क्या है, अगेन, एंड सर्च का मीनिंग क्या है, एग्जामिन क्लोजली एंड केयरफुली। यानी कि देखिए यहाँ पे लिखा है ना, री का मीनिंग क्या है, अगेन, यानी कि अगेन, और सर्च का मीनिंग एग्जामिन क्लोजली या केयरफुली, यानी कि वो चीज़ को आप एग्जामिन, वो चीज़ को आप एग्जामिन कर रहे हैं क्लोजली और केयरफुली और फिर से कर रहे हैं, यानी कि वो टॉपिक जिसे आप फिर से कर रहे हैं लेकिन बहुत केयरफुली कर रहे हैं। Research is the careful, patient and systematic study in the some field of knowledge undertaken to generalize fact. अब देखिए जो research है वो केयरफुली होती है, सिस्टमेटिक वे से होती है, आ, कुछ फील्ड्स में, जैसे देखिए नॉलेज की फील्ड है, है ना, वहाँ पे क्या है कि फैक्ट्स को देखा जाता है, उसके हिसाब से क्या है research होती है। आप देखिए कि जैसे हमारे साइंटिस्ट हैं जो कुछ वैक्सीन बनाते हैं कुछ बीमारियों की, है ना, तो वो क्या करते हैं, उसे research करते हैं। आप देखिए कि जैसे बहुत सारी आपको मैं लेटेस्ट एग्जांपल देता हूँ, जैसे देखिए कोरोना था, है ना, कोरोना फैला, कई देशों ने देखिए चाइना ने वैक्सीन निकाली या कुछ कई देशों ने वैक्सीन निकाली या पीपीटी किट निकाली, वो इतनी अच्छी नहीं थी। आप देखिए चाइना ने पीपीटी किट निकाली, है ना, जैसे डॉक्टर्स वगैरह पहनते थे या कोई भी पहनते थे, जैसे कोरोना उसको नहीं होता था, है ना, तो वो क्या था, चाइना की जो पीपीटी किट कामयाब नहीं थी, लेकिन इंडिया ने जो किट निकाली वो कामयाब थी। अब देखिए research किया इंडिया ने कि क्या कमी है उसके अंदर, पीपीटी किट में क्या कमियां हैं, तो जिसको हटा के उन्होंने फिर से research किया और बढ़िया पीपीटी किट बना दी, है ना। उसके बाद देखिए कि कोरोना वैक्सीन जो है इंडिया ने बना दी है। अब एक दो देशों ने और बनाई है। अब देखिए उसमें कमियां हैं जो बाकी देशों ने बनाई है, लेकिन जो इंडिया ने बनाई है वो सबसे बढ़िया है। ये साइंटिफिक प्रूफ है, ये वर्ल्ड में प्रूफ हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर कुछ चीज़ में कोई कमी रह जाए, है ना, जैसे मान लीजिए वैक्सीन में कोई कमी रही थी तो उसको फिर से देखा गया कि क्या कमी है, उसको दूर किया गया, तो वो क्या था, वो research था। सो देखिए यहाँ पे हम देखते हैं research और एप्टीट्यूड दोनों का मीनिंग। आपको पता है कि research और एप्टीट्यूड दोनों के मीनिंग आप, आप देखें, हमने research का मीनिंग देख लिया, अब हम दोनों का मीनिंग देखेंगे research aptitude जो हमारे चैप्टर का नाम है। सो देखिए research का मीनिंग क्या है, research means to find out something new on the topic that already existed. अब देखिए research का मीनिंग क्या है, वही बात है कि हम जो नई चीज़ को खोजते हैं, जो हमारे पास टॉपिक ऑलरेडी है लेकिन हम फिर भी उसमें कुछ नया, कुछ न्यू चीज़ को देखते हैं, वो है research. Finding the new information about the things we already know, यानी कि जो चीज़ हमें पता है फिर भी हम उसके बारे में न्यू इन्फॉर्मेशन पता करते हैं, वो है research. अब देखिए जैसे मान लीजिए आप जे आर एफ क्वालिफाई कर लेंगे, उसके बाद आप कहीं पे जाएंगे पी एच डी करने के लिए, तो आपको टॉपिक्स मिलेंगे तो जिसे आप research करेंगे। यानी कि देखिए आपको एक टॉपिक दे दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूँ कि आपने पॉलिटिकल साइंस से आप संबंधित हैं, ठीक है, आपका बैकग्राउंड पॉलिटिकल साइंस है, तो आपको इंडिया और पाकिस्तान का रिलेशन या इंडियन इंडिया या फॉरेन कंट्रीज का रिलेशन के लिए आपको टॉपिक दे दिया जाएगा, आपको research करना है। अब देखिए उसके ऊपर पहले से जो चीज़ें हैं आपके पास, पहले से जो चीज़ें हैं उसको ध्यान में रखते हुए आपको उसमें नई चीज़ों को लेके आना है, है ना। तो अगर आप नई चीज़ को लेके आएंगे, अगर आप दूसरों से अलग कुछ लिखेंगे, वो क्या है, research है। क्योंकि देखिए आप देखिए मार्केट में अगर आप कोई भी बुक देखते हैं एक ही सब्जेक्ट की, जैसे मान लीजिए Paper 1 की बात करते हैं, मार्केट में बहुत सारे बुक्स हैं Paper 1 के लिए, आप उनकी बुक को देखेंगे हर एक राइटर के कहने का तरीका अलग है, टॉपिक सेम है लेकिन राइटर का जो नज़रिया है लिखने का वो अलग है। क्यों? क्योंकि देखिए उसका research जो बैकग्राउंड है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। किसी ने बहुत डेप्थ में लिखा है, किसी ने बहुत डेप्थ में नहीं लिखा। जिसने डेप्थ में लिखा है उसने बहुत अच्छी खासी research की है। तो टॉपिक सेम होता है लेकिन research उसके ऊपर बहुत ज़्यादा होता है। सो ये है research. कोई भी चीज़ जो है जो हमारे पास है ऑलरेडी लेकिन उसमें हम न्यू इन्फॉर्मेशन देखते हैं, वो है research. एप्टीट्यूड का मीनिंग क्या है कि एप्टीट्यूड का मीनिंग क्या है कि aptitude means the ability और skill to do something. So research aptitude is the ability और skill to systematically, carefully and closely examine a situation, procedure और an activity for the formulation of generalization and theory. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि एप्टीट्यूड का मीनिंग क्या होता है कि टू do something, यानी कि कुछ करना, ठीक है, कुछ करने की एबिलिटी या स्किल। अब देखिए कि जो एप्टीट्यूड होता है, है ना, यानी कि research करने का एप्टीट्यूड। अब देखिए हर कोई साइंटिस्ट नहीं है, हर कोई research नहीं कर सकता, है ना, क्योंकि देखिए किसी में एबिलिटी हो कुछ करने की, उसे कहते हैं एप्टीट्यूड। जैसे मान लीजिए कि आप जे आर एफ क्वालिफाई करके आप research करेंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि हर कोई जे आर एफ क्वालिफाई कर लेगा, हर कोई research करने लगेगा, है ना। कोई असिस्टेंट प्रोफेसर बनेगा, कोई जे आर एफ होल्डर बनेगा, कोई टीचर बनेगा, आ, कोई पी एच डी करेगा। तो ऐसे ही देखिए हर कोई एक जैसा नहीं है। यानी कि जिसमें एबिलिटी है कुछ करने की, जिसमें एबिलिटी है research की, है ना, तो उसे कहते हैं एप्टीट्यूड। तो ये एप्टीट्यूड जो है वो सिस्टमेटिक वे से होता है, केयरफुली होता है, ऐसे करके। तो ये थे research और एप्टीट्यूड का मीनिंग आपको मैंने यहाँ पे बताया। सो, अब बारी आती है देखिए सिंपल वर्ड में समझने के लिए। In simple words research can be defined as in depth study of something in research of some new information. यानी कि किसी भी चीज़ को बहुत गहराई से, बहुत डेप्थ में उसके जाना, जिससे नई इन्फॉर्मेशन हमें मिले, उसे कहते हैं research. यानी कि सिंपल शब्दों में हम कहते हैं कि research वो चीज़ है जिस चीज़ की हम गहराई में जाते हैं, बहुत डीप स्टडी करते हैं, उससे हमें नई इन्फॉर्मेशन निकल के आती है, वो है research. अब देखिए, it is searching process for finding new information about the things we already know. यानी कि जो चीज़ें हमें पता है लेकिन फिर भी हम उससे नई चीज़ों को फाइंड करते हैं, नई इन्फॉर्मेशन फाइंड करते हैं, तो नई चीज़ों को सर्च करते हैं, ये उसका प्रोसेस है research का। It is a scientific examination for searching for important information on a specific topic. यानी कि देखिए ये साइंटिफिक एग्जामिनेशन है। आप देखिए साइंटिफिक का मतलब क्या होता है कि जो चीज़ें साइंटिफिक प्रूफ हो। अब देखिए कि जिस चीज़ का प्रूफ हो वह साइंटिफिक प्रूफ है, यानी कि हवा में बात जो होती है वो साइंटिफिक प्रूफ नहीं होती। अ, सभी जो लोग हैं या गवर्नमेंट है, कोई भी है, वो हमेशा उसी चीज़ को वैलिड मानते हैं जो साइंटिफिक प्रूफ है, है ना, वो चीज़। It is a scientific proof, it is a scientific examination for searching for important information on specific topic. अब देखिए कोई स्पेसिफिक टॉपिक है उसको साइंटिफिक एग्जामिन किया जाता है। साइंटिफिक एग्जामिन मतलब कि वो चीज़ फैक्ट के अकॉर्डिंग है। अगर मान लीजिए हम इंडिया चाइना का रिलेशन देखते हैं, इंडिया पाकिस्तान का रिलेशन देखते हैं, तो वो वैसे ही साइंटिफिक प्रूफ हमें देखना होता है कि वाकई ही वो चीज़ है। अगर मान लीजिए दोनों के बीच में कोई ट्रीटी हुई है तो वो ट्रीटी के बारे में पूरा बताना पड़ता है कि क्या ट्रीटी है, कब हुई है, किसके बीच में हुई है, तो वाकई ही वो होती है। तो ऐसे नहीं कि आप कुछ भी लिख देंगे साथ में, है ना। तो वो चीज़ है साइंटिफिक प्रूफ, यानी कि जो चीज़ वैलिड है, जो चीज़ सही है, तो उसको इसमें देखा जाता है। It can also be referred to as voyage of discovery. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ये जो वॉयज ऑफ डिस्कवरी, आप देखिए कि सिंपल से शब्दों में आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ कि जो चीज़ें होती हैं, जैसे मान लीजिए कि आप कोई चीज़ डिस्कवर करने जा रहे हैं ना, वॉयज का मतलब होता है कि आप कहीं पे आ, हिंदी में कहते हैं जैसे यात्रा करने जा रहे हैं कहीं पे, है ना, सेलिंग करने जा रहे हैं कहीं पे, तो इसे वॉयज ऑफ डिस्कवरी कहा जाता है। इनकी जब आप डिस्कवरी की यात्रा पे निकलते हैं, है ना, जब आप डिस्कवरी करने निकलते हैं तो वो होता है। यानी कि research में क्या है कि आप बहुत नई नई चीज़ें क्या है वो करते हैं। research में बहुत बहुत नई नई चीज़ें आप यहाँ पे डिस्कवर करते हैं। So we can summarise the meaning of research. अब देखिए हम यहाँ पे research के मीनिंग पे पहुँचे हैं, इसका मीनिंग क्या है? An attitude of inquiry, search, investigation. अब देखिए ये क्या है, ये एक एटीट्यूड है किसका? इंक्वायरी का, research, सर्च का और इन्वेस्टिगेशन का। यानी कि किसी की किसी भी चीज़ के बारे में देखिए आप इन्वेस्टिगेट करते हैं, इनके सवाल जवाब करते हैं आपके मन में जो है, और सर्च करते हैं, इंक्वायरी करते हैं उसके बारे में, तो वो research है। A scientific and objective efforts made to uncover facts. अब देखिए अनकवर फैक्ट्स मतलब जो फैक्ट्स कवर नहीं हुए हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने कोई टॉपिक पढ़ा है लेकिन आपको लगता है कि यार इस बुक में मैंने टॉपिक पढ़ा ये बढ़िया नहीं है। आपको मैं और सिंपल मीनिंग बताता हूँ। जैसे मान लीजिए आपने कोई भी टॉपिक पढ़ा, आपने किसी बुक में टॉपिक पढ़ा लेकिन आपको वो टॉपिक आधा अधूरा लगा, आपको वो पूरा नहीं लगा, आपको लगा कि यार ये ना बहुत छोटी एक्सप्लेनेशन है, थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, टॉपिक थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। फिर आप क्या करते हैं, बुक के अलावा कोई और बुक देखते हैं या गूगल पे सर्च करते हैं या यूट्यूब पे सर्च करते हैं, तो उससे क्या है कि आप नोट्स बनाते हैं, तो वो क्या है आपकी research है। यानी कि सेम टॉपिक है लेकिन आपको वो आधा अधूरा लगा, इनकम्प्लीट लगा, आपको उसमें फैक्ट्स नहीं नज़र आए, फिर आपने क्या किया, उसे यूट्यूब से कवर किया, गूगल से कवर किया, बुक से कवर किया, तो आपने उसे बढ़िया बना लिया, अपने नोट्स अच्छे बना लिए, तो वो हो गया research. यानी कि जो चीज़ें इसमें कवर नहीं थी, जो फैक्ट नहीं कवर थे, आपने उसे कवर कर लिए। Hence require the application of scientific method. अब देखें यहाँ पे क्या है कि साइंटिफिक मेथड का होना बहुत ज़रूरी है। साइंटिफिक मेथड मतलब कि ऐसा नहीं आपको सिस्टमेटिक वे से चलना है। देखिए ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी लिख रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, है ना, ऐसा नहीं है। साइंटिफिक मेथड मतलब कि जो चीज़ वैलिड है, अगर आपको मान लीजिए कहा ही दिया कि इंडिया चाइना के रिलेशन के ऊपर बात करिए तो आप उसी के ऊपर बात करेंगे, बीच में अमेरिका को नहीं लेके आएंगे, है ना। दूसरी बात क्या है कि मान लीजिए आप Paper 1 के बारे में कुछ सर्च कर रहे हैं तो आप Paper 1 का जैसे research aptitude है आप उसे ही कवर करेंगे। तो साइंटिफिक मेथड क्या है कि वो चीज़ें जो उस चीज़ से रिलेटेड हो।
सो देखिए यहाँ पे सम इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है यहाँ पे। सो, यहाँ पे आप डेफिनेशन देखिए कि यंग पीवी डिफाइन, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो डेफिनेशंस आती हैं ये ऐसे ही एग्जाम में आती हैं, तो आपको ये से ऐसे ही याद करना है। सो देखिए यंग पीवी डिफाइंस, ये कहते हैं research may be defined as a systematic method of discovering new facts और verifying old facts, their sequences, interrelationship, causal explanation and the natural law which govern them. अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये कहते हैं कि research क्या चीज़ है जिसमें हम न्यू फैक्ट्स को डिस्कवर करते हैं, है ना, ओल्ड फैक्ट को वेरीफाई करते हैं, इनके ओल्ड फैक्ट को देखते हैं वो क्या है, वेरीफाई करते हैं, उसे न्यू फैक्ट्स को देखते हैं, उसका सीक्वेंस बनाते हैं, उसमें हम इंटर रिलेशनशिप, आपस में उसमें रिलेशनशिप देखते हैं, वो है research. डंकन मैकडोनल्ड यहाँ पे कहते हैं कि the the common facts of today are the products of yesterday research. यानी कि देखिए जो आज हमें प्रोडक्ट हमें दिखाई देते हैं, जो हमें चीज़ें दिखाई देती हैं, वो पहले research की जा चुकी है। यानी कि देखिए अगर मार्केट में कोई भी चीज़ आपके पास अवेलेबल है, मार्केट में देखिए कोई भी मेडिसिन अवेलेबल है फॉर एग्जांपल, तो उसके पहले बहुत सारी research हो चुकी है, है ना। मार्केट्स में बहुत सारी बुक्स हैं आपकी स्टडी से रिलेटेड, उसके बारे में पहले बहुत सारी research हो चुकी है, तभी आपके सामने वो है। Kerlinger defines it as research is a systematic, controlled, empirical and critical investigation of hypothetical proposition about the presumed relation among natural phenomena. अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो research है वो सिस्टमेटिक है, कंट्रोल होती है, एम्पेरिकल होती है और क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन होती है। हाइपोथेटिकल प्रपोजिशन, हाइपोथेटिकल देखिए होती है कि जो हमारी दिमागी सोच है, है ना, जो हम हम अपने माइंड से सोचते हैं उसे बोलते हैं हाइपोथेसिस। हमारे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चलती हैं, तो उसके ध्यान में रखते हुए देखिए हम सिस्टमेटिक वे से, कंट्रोल वे से, कंट्रोल वे मतलब कि उतनी ही चीज़ जितनी आपके research के लिए ज़रूरी है, सिस्टमेटिक वे से, कंट्रोल वे से, एम्पेरिकल वे से क्या है कि हम चीज़ों को क्रिटिसाइज़ करके इन्वेस्टिगेट करते हैं, इनकी क्या चीज़ें सही हैं क्या गलत है, सबको इसमें देखा जाता है, वो है research. सो देखिए नेक्स्ट यहाँ पे है जॉन डब्ल्यू डिफाइंस। अब देखिए जॉन डब्ल्यू यहाँ पे डिफाइन करते हैं research is the systematic and objective analyse and recording of controlled observation that may leave the development of generalization principle और theories result in prediction and possible ultimate controls of events. ये कहते हैं कि जो research है वो सिस्टमेटिक वे से है, हमारे पास ऑब्जेक्टिव होते हैं जिसे हम एनालाइज करते हैं, हमारे पास जो चीज़ें हैं उसको एनालाइज करते हैं, डेवलप करते हैं, प्रिंसिपल्स को देखते हैं, थ्योरीज को देखते हैं, जिसके बाद क्या है research को किया जाता है। सो के वी राव डिफाइंस, यानी कि के वी राव यहाँ पे डिफाइन करते हैं। देखिए यहाँ पे अंग्रेज़ों ने डिफाइन किया तो इंडियंस की भी बारी आनी चाहिए ना, तो के वी राव से यहाँ पे डिफाइन करते हैं best and intensive and purposeful search for knowledge and understanding of social and physical phenomena. अब देखिए ये क्या कहते हैं कि जो सोशल और फिजिकल फिनोमिना है, सामाजिक घटना है, है ना, सोशल फिजिकल फिनोमिना है, उसे अंडरस्टैंड किया जाता है। तो उसके बाद it is not merely an accumulation of knowledge but a crucial and scientific analysis of social facts and formulation of generalization as a basis of action and foresight. अब देखिए ये कहते हैं कि हमारे पास जो भी सोशल एंड फिजिकल फिनोमिना होता है, उसके बाद देखिए जो हमें नॉलेज मिलती है तो हम वो साइंटिफिक पहले हमें प्रूफ करना हो, होता है, उसे साइंटिफिक एनालाइज करना होता है सोशल फैक्ट्स को कि क्या वो सही है, उसके बाद हम research करते हैं, वो है हमारी research. सो देखिए according above definitions we can say that research of knowledge through objective and systematic scientific methods of finding solution to a problem in research. अब देखिए ये कहते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम जानते हैं कि ऊपर जो सभी डेफिनेशंस हैं उससे हम देखते हैं कि जो हमें नॉलेज प्राप्त होती है सर्च करने के दौरान, जब हम जब हमने देखिए चीज़ को सर्च किया, जो हमें नॉलेज मिली है, सो वो हमें ऑब्जेक्टिव के रूप में मिलती है, सिस्टमेटिक साइंटिफिक मेथड को अपनाने के बाद हमें मिलती है। यानी कि देखिए जो भी हमें research में प्रॉब्लम्स आती हैं हम हमें उसका सोल्यूशन मिलता है ऑब्जेक्टिव के द्वारा और सिस्टमेटिक साइंटिफिक मेथड अपना के। देखिए प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम क्या है आपके क्वेश्चंस, यानी कि देखिए जब आप research करने निकले हैं, किसी चीज़ को आपको सर्च करना है तो आपके सामने जो क्वेश्चन है उसे कहते हैं प्रॉब्लम, जब उनका आंसर आपके सामने आता है उसे कहते हैं सॉल्यूशन। सो आपकी जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है वो मिलता है सर्च के दौरान, research के दौरान, और वो कब मिलता है जब आप साइंटिफिक मेथड अपनाते हैं, सिस्टमेटिक वे से चलते हैं और आपके कुछ ऑब्जेक्टिव से होते हैं, उसे कहते हैं research. It helps in decision making, reducing the element of risk and uncertainty. अब देखिए ये हमें डिसीजन मेकिंग है ना करते हैं, देखिए इसमें क्या है कि हाई एलिमेंट ऑफ रिस्क जो होता है वो निकल जाता है। हाई एलिमेंट रिस्क मतलब कि यहाँ पे जो हमारे पास चीज़ है उसे हम बता सकते हैं कि हाँ ये चीज़ सही है, ये चीज़ बिल्कुल सही है, क्योंकि देखिए हमने पता है कि ये हमने सिस्टमेटिक वे से किया है। अगर आपके सामने, अगर आपके पास कोई नॉलेज है तो आपको पता है कि वो सही है, क्यों? क्योंकि आपके पास वो सिस्टमेटिक वे से आपने उसे पढ़ा है, सिस्टमेटिकली आपने उसे खुद से किया है। सो, देखिए यहाँ पे हम करते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ research. अब देखिए research के कुछ ऑब्जेक्टिव होते हैं। देखिए सबसे पहली बात क्या है कि research is generally oriented towards look like looking into five W's and one H of a problem. अब देखिए जब भी हम research करते हैं हमारे सामने फाइव डब्ल्यूज होते हैं और वन एच होता है। अब देखिए कोई भी चीज़ है, अगर आप अखबार भी पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तब भी आपके सामने पांच चीज़ें होती हैं, फाइव डब्ल्यूज और वन एच। वो क्या है? Who, What, where, when, why and how. So देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है research के लिए, यानी कि हु कौन research कर रहा है, व्हाट क्या research कर रहे हैं, वेयर कहाँ पे research कर रहे हैं, व्हेन कब research कर रहे हैं, वाई क्यों research कर रहे हैं और हाउ कैसे research कर रहे हैं, है ना, वो सारी चीज़ें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ, जैसे डीमोनेटाइजेशन जो हुआ, डीमोनेटाइजेशन हुआ था ना 2016 में, नोटबंदी हो गई थी। अब आपको उसके बारे में research करनी है कि कैसे हुआ। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपके सामने पाँच डब्ल्यू और वन एच है, आप करेंगे हु, किसने डीमोनेटाइजेशन की, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने। व्हाट क्या किया, डीमोनेटाइजेशन किया। वेयर कहाँ किया, इंडिया में किया। व्हेन कब किया, 2016 में किया, 2060। वाई क्यों किया, अब देखिए क्यों किया का मतलब है कि देखिए, क्योंकि देखिए जो देश में ब्लैक मनी थी, काला धन था, उसे आ, उसको निकालने के लिए और जो टेररिस्ट एक्टिविटी थी उसको कम करने के लिए, है ना। और हाउ कैसे किया, ये तो आपको पता ही है, है ना। ये सारी चीज़ें आप research में आपके आती हैं। सो देखिए Bernard Baruch defines it as millions saw the apple fall but Newton was one of who ask why. It was this why which leads to discovery the law of gravitation. अब देखें बर्नार्ड ब्रोच यहाँ पे बहुत बारीकी से कहते हैं कि बहुत सारे सेब गिरते हैं लोगों के ऊपर, लेकिन जब न्यूटन के ऊपर सेब गिरा, जब न्यूटन के ऊपर एप्पल गिरा, तो उसने सोचा ये एप्पल क्यों गिरा, तो जिसकी वजह से देखिए उसने खोजना शुरू किया, research करना शुरू किया इस वाई को लेके, जिसे हमें क्या है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन मिला। अब देखिए अगर न्यूटन के सर पे एप्पल नहीं गिरता तो हमें लॉ ऑफ ग्रेविटेशन नहीं मिलता, तो इसकी वजह से क्या है कि हमें लॉ ऑफ ग्रेविटेशन मिला। ये क्या हुआ, research हुआ। The main objective of research is to find out the truth which is hidden and which has not been discovered as yet. अब देखिए research का मीनिंग क्या है कि हमारे पास वो ऑब्जेक्टिव होते हैं, वो सच्चाई हमें निकालनी होती है जो हिडन है, है ना, वो ट्रुथ जो हिडन है, जो हमें नहीं पता, किसी को नहीं पता, हम उसमें डिस्कवर करते हैं, उसे कहते हैं research. Research objectives are usually specified on the basis of topic of research. These are based on the goals which researcher want to achieve और information which they want to extract from the data. अब देखिए जो डाटा, देखिए सबसे पहली बात क्या है कि ये जो research होती है वो बेस्ड होती है गोल के ऊपर, है ना। रिसर्चर के पास क्या एक गोल होता है कि मुझे research क्यों करनी है, आपको research क्यों करनी है, मुझे research क्यों करनी है, आपके पास सामने गोल होगा तो आप नई इन्फॉर्मेशन को लेके आएंगे, है ना। उसमें क्या है कि आपके सामने बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स होंगे, है ना, जिसके बिहाफ पे क्या करेंगे आप research करेंगे, है ना। research आपको क्यों करनी है, ऑब्जेक्टिव क्या है, गोल क्या है, इन्फॉर्मेशन आपको तभी उसमें मिलेगी।
सो देखिए यहाँ पे मेन बात है, यहाँ पे your research objective should be smart. Smart मतलब इसको हम स्मार्ट शब्द को देखेंगे, कहते हैं कि जो आपकी जो research है वो स्मार्ट होनी चाहिए। स्मार्ट मतलब specific, measurable, achievable, realistic and time constraint. So देखिए स्पेसिफिक में क्या है, अब हम बात करते हैं S for specific. Be precise about what you are going do. अब देखिए स्पेसिफिक होता है कि आप किस चीज़ के लिए जा रहे हैं, जो आप research कर ले, जो आप research कर रहे हैं उसका टॉपिक क्या है, वो कैसे स्पेशल है दूसरों से, कैसे स्पेशल है वो, किसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। जैसे मान लीजिए कि जो न्यूटन था उसने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन किया, वो स्पेसिफिक टॉपिक है क्योंकि उससे पहले वो नहीं हुआ था, उसी ने ही की उसे, और उसी ने ही उसे research किया है लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को। Measurable, what evidence will you have that you have search for your goal. अब देखिए आपके सामने कौन से सबूत हैं, कौन से एविडेंस है जिसके बिहाफ पे आप research करेंगे, अपने गोल तक पहुंचेंगे। Achievable, don't attempt too much, a less ambitious but completed objective is better than an over ambitious on that you cannot possible achieve. अब देखिए यहाँ पे क्या है, कह रहे कि अटेम्प्ट टू मच मत करिए, यानी कि अगर आपके सामने किसी चीज़ का रिजल्ट नहीं आता तो आप अटेम्प्ट कर इतना मत करिए। तो देखिए अगर आपके पास एम्बिशियस नहीं है, सपने नहीं है, है ना, तो अगर आपके पास वो नहीं चीज़ है, है ना, तो उससे अच्छा है कि आप ओवर एम्बिशियस मत होइए। अगर आपको जो चीज़ करनी है तो वाकई आपको करनी है तो आप उसे करिए। अगर आपके पास वो चीज़ नहीं है, आप सोच रहे हैं कि हाँ मैं research कर लूँगा, कोई बात नहीं, जब मर्जी है, वो बात नहीं है, है ना। आपको चीज़ों को अचीव करना है। Realistic, do you have the necessary resources, time, money, skill to achieve the objective. अब देखिए आपके पास क्या पैसा है, समय है, यानी कि टाइम है, मनी है, स्किल है research करने के लिए, तो तभी आप कर सकते हैं। तो क्योंकि देखिए research के लिए आपको देश विदेश भी घूमना पड़ता है, इंडिया, फॉरेन, है ना, कई जगह पे जाना पड़ता है। तो आपके पास देखिए टाइम है उतना, पैसे हैं, स्किल है आपके पास, तो ये चीज़ें ज़रूरी है। टाइम कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट, अब देखिए determine which each stage needs to be completed, is there time in your schedule to allow for unexpected delays. क्या आपके पास वो देखिए टाइम है, क्योंकि देखिए research एक दो दिन में नहीं होती, इसको सालों लग जाते हैं ना, बहुत सारे ईयर्स लगते हैं, बहुत सारे साल लग जाते हैं तो इसे कंप्लीट होने के लिए। क्या आपके पास उतना समय है, उतना टाइम है, तो आपको लगता है कि वो डिले नहीं होगा, आप टाइम पे उसे कर लेंगे, है ना। ऐसा नहीं कि research करते करते आप बूढ़े हो गए, ऐसा नहीं है, है ना। तो आपको टाइम के अकॉर्डिंग research को कंप्लीट करना पड़ता है, क्या आप उसे कर पाएंगे।
सो देखिए some objective of research are following. अब देखिए कुछ research जो ऑब्जेक्टिव है जो हम देखते हैं। To formulate a new theory और concept based on the finding of research. अब देखिए जब हम न्यू थ्योरी, ऑब्जेक्टिव हमारा क्या है, यानी कि देखिए जो हमारे ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारे उद्देश्य क्या है research के, हम research क्यों करते हैं, सबसे बड़ी बात है क्या ऑब्जेक्टिव है। तो देखिए न्यू थ्योरी, जो न्यू थ्योरी है हमें वो देखनी होती है, है ना। जब हम research करते हैं हमें न्यू थ्योरी मिलती है, नया कॉन्सेप्ट मिलता है, इसलिए हम research करते हैं। To verify data and facts in respect of analysis made by other scientist और इन एग्जिस्टिंग थ्योरी। अब देखिए हम research जिस चीज़ पे करते हैं या तो वो उसे अदर साइंटिस्ट ने पहले ही सर्च किया हुआ है या वो पहले से ही थ्योरी होती है जिसको हम आगे research करते हैं, है ना। हम उसके क्या करते हैं कि डाटा को वेरीफाई करते हैं, फैक्ट्स को वेरीफाई करते हैं, फैक्ट्स को एनालाइज करते हैं कि एक साइंटिस्ट ने कैसे research की थी, क्या क्या चीज़ थी, फिर हम उसके आगे research करते हैं। ऐसा नहीं कि जो उसने पहले चीज़ खोज ली थी आप वही चीज़ फिर से खोज रहे हो, ऐसा नहीं है। जिस चीज़ को वहाँ पे उसने छोड़ा है आप उससे आगे जा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने आपको बताया कि बुक में आपको डाटा इनकम्प्लीट लगा तो आपने उसे कंप्लीट किया खुद से, है ना। तो आपने क्या किया, पहले डाटा को वेरीफाई किया, फैक्ट्स देखा, उसके बाद फिर आप अपनी research को आगे लेके गए। To find out solution of the problem with the application of scientific method. अब देखिए आपके पास जो प्रॉब्लम थी, यानी कि आपके पास जो क्वेश्चन थे, तो आपने उसका सोल्यूशन यानी कि आपने उसका आंसर निकाला कैसे, साइंटिफिक मेथड को अपना के, यानी कि सिस्टमेटिक वे से अपना के। To understand any particular phenomena और problem and analyse cause and its effect. अब देखिए कॉज एंड इफेक्ट्स क्या है कि चीज़ें क्यों होती हैं, उसका इफेक्ट्स क्या होता है, उसको ध्यान में रखते हुए आपने देखा कि कोई चीज़ हुई है क्यों हुई है। जैसे देखिए न्यूटन ने देखा सेब गिरा क्यों गिरा, है ना, वो चीज़, तो उसने क्या किया, पूरा देखा उसमें सेब कैसे गिरा, एप्पल कैसे गिरा, ग्रेविटी की वजह से गिरा, वो चीज़। To study the frequency of occurrence of in phenomena. कोई भी देखिए फिनोमिना घटता है, कोई भी घटना घटती है, उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है, वो कैसे घटित हुई है, है ना, वो चीज़ देखते हैं इसमें। To verify social fact, generalisation और वैल्यू। अब देखिए इसमें सोशल फैक्ट देखे जाते हैं, जनरलाइज किया जाता है उसे, उसकी वैल्यूज़ देखी जाती है। To suggest remedial measure and solution for problem. अब देखिए जो प्रॉब्लम्स है उसको सोल्यूशन उसका निकाला जाता है, उसके लिए मेजरमेंट किया जाता है कि हम प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं। To examine Different aspect of daily life. अब देखिए जो हमारी डेली लाइफ में नई नई चीज़ें होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें होती हैं। देखिए आपका हर एक दिन आपके पिछले दिन से अलग होगा, है ना। कुछ दिन अच्छा बीतेगा, कुछ दिन टेंशन में बीतेगा। वो टू एग्जामिन डिफरेंट, है ना, हमारी डे का जो भी लाइफ, जो डेली लाइफ का जो दिन है उसको एग्जामिन किया जाता है। आज हमने क्या किया, कल हम क्या करेंगे, ऐसे करके। To develop principle which shape a particular procedure. अब देखिए प्रिंसिपल होते हैं जो हमारे प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखते हैं हम अपनी प्रोसीजर को आगे बढ़ाते हैं, है ना। हम देखते हैं ना कि हम किस चीज़ को कॉपी नहीं करेंगे, खुद से करेंगे, तो research को हम बहुत वैलिड तरीके से करेंगे, ऐसे research करेंगे जो किसी ने की ना हो, वो होते हैं principle. To test the hypothesis of a causal relationship between variable. अब देखिए जो चीज़ कैजुअल होती है, देखिए हाइपोथेसिस मतलब क्या है कि आपके दिमाग में जो चलती हैं चीज़ें, जिसे कहते हैं परिकल्पना हिंदी में कहते हैं, यानी कि आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें घूम रही हैं, तो आप उसे टेस्ट करते हैं, है ना। आप देखते हैं कि जो वेरिएबल है, वेरिएबल होते हैं जो वेरी करते हैं, इनकी दो बदलते रहते हैं आपस में, है ना। दो चीज़ें हैं आपस में, उनमें उनका रिलेशनशिप क्या है, वेरिएबल्स आपस में रिलेशनशिप उनका क्या है, तो आपके दिमाग में क्या चल रहा है, तो आप उसे टेस्ट करते हैं। अगर मान लीजिए आपके दिमाग में कोई चीज़ चलती है तो वो बाकी ही वो चीज़ हो तो वो क्या है, वो research आपकी कामयाब है। अगर मान लीजिए आपने research कुछ और किया, दिमाग में आपके कुछ और था, वो research सफल नहीं होती। So friends, research is based on hypothetical sampling and assumptions. अब देखिए जो research है वो किस पे बेस्ड है, हाइपोथेटिकल सैम्पलिंग। हाइपोथेसिस का मतलब क्या होता है, हमारी दिमाग की सोच, हमारे दिमाग का जो, जिसे हम कल्पना कहते हैं, परिकल्पना कहते हैं हिंदी में, जो हमारे दिमाग की सोच है ये उसके ऊपर बेस्ड है। जैसे मान लीजिए आप research करने जाते हैं तो आपके दिमाग में होता है ना कि कैसे research करें, कौन सी चीज़ को पहले लें, आपके दिमाग में बहुत सारी बातें घूमती हैं ना, और बहुत सारे अजम्पशंस हैं। देखिए अब देखिए अजम्पशन के बिना कोई भी चीज़ को प्रूफ नहीं किया जा सकता। अजम्पशन को हिंदी में कहते हैं मान्यताएँ, है ना। अजम्पशन जो है वो चीज़ को वैलिड बनाती है, है ना। इसलिए तो research किसके ऊपर बेस्ड है, अजम्पशन के ऊपर और हाइपोथेटिकल सैम्पलिंग के ऊपर। यानी कि जो आपके दिमाग में चलती है चीज़ें उसको आप रियल चीज़ में लेके आते हैं तो वो research उसके ऊपर होती है, और साथ में जो अजम्पशंस है यानी कि जो वैलिड बनाती हैं research को, इसके ऊपर। Research is a scientific and social investigation. अब देखिए research क्या है, ये साइंटिफिक भी है, ये सोशल इन्वेस्टिगेशन भी है। सोशल इन्वेस्टिगेशन का मतलब क्या है कि मान लीजिए आपको research करनी है, है ना, जैसे मान लीजिए आपको research करनी है इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसके ऊपर, यानी कि भारत की जो जनसंख्या है, इंडिया की पॉपुलेशन के ऊपर आपको करनी है research, तो उसके लिए क्या है, आपको सोशल इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा। इन्वेस्टिगेशन मतलब आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे कितने बूढ़े हैं, कितने बच्चे हैं, कितने आदमी हैं, कितने औरत हैं, कितने पढ़े लिखे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको डाटा इकट्ठा करना पड़ेगा। तो वो कैसे होगा? सोशल इन्वेस्टिगेशन से, यानी कि जब आप, आप अपने आसपास लोगों से मिलेंगे, घूमेंगे, है ना, आ, हर एक स्टेट टू स्टेट वहाँ पे घूमेंगे, या आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप का आपको यहाँ पे क्या है सोशल इन्वेस्टिगेशन पता चलेगी, है ना। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं कि पंजाब में पंजाबी बोली जाती है, यूपी में हिंदी बोली जाती है, है ना, बिहार में मगधी भाषा बोली जाती है ज़्यादातर, और हिंदी बोली जाती है, और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट की क्या है लैंग्वेज है। अब देखिए ये आपको प्रूव करना हो तो आप कैसे करेंगे? आप देखिए वहाँ पे जाएंगे ना अलग अलग स्टेट में, वहाँ पे जाके आप देखेंगे तो ये क्या है, सोशल इन्वेस्टिगेशन है, यानी कि खुद आप अपने जो लेवल पे जाके जांच कर रहे हैं वो। और ये साइंटिफिक भी है। साइंटिफिक मतलब होता है कि जैसे ये वैलिड जैसे है, जैसे देखिए साइंटिफिक प्रूफ है ना, कि जैसे हम कहते हैं कि साइंटिफिक प्रूफ क्या है कि जो जैसे ये सन है, है ना, इसके आसपास क्या है, जो सभी जो हमारा प्लेनेट है, जो सभी ग्रह है, जैसे धरती भी है, वो इसके घूमती है। ये क्या है, साइंटिफिक प्रूफ है। ऐसे तो research भी एक साइंटिफिक प्रूफ होती है। अब देखिए scientific means it requires the use of scientific method and procedure, यानी कि साइंटिफिक मीन्स क्या है। अब देखिए इसमें साइंटिफिक मीनिंग क्या होता है, यानी कि साइंटिफिक का मीनिंग है कि जिसके यानी कि वो चीज़ें जो हम साइंटिफिक मेथड और प्रोसीजर यूज़ करते हैं। यानी कि देखिए अगर हमें चीज़ को वैलिड बनाना है तो हमें साइंटिफिक मेथड यानी कि वो मेथड बनाने होंगे जो ज़रूरी है, जो रिलायबल है। यानी कि देखिए साइंटिफिक मेथड में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, पहले आपको चीज़ को लिखना होगा, देखना होगा, समझना होगा, है ना। आप देखिए लेबोरेटरी में जाते हैं, वहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारी मशीन्स होती हैं, है ना। लैब में देखिए बहुत सारे क्या है जहाँ पे वो टेस्ट होते हैं बहुत सारे, तो वो क्या है साइंटिफिक मेथड है। This is method and procedure which have been tried and tested and can produce similar और somewhat similar result on each application. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपको जो प्रोसीजर है, आपको यहाँ पे कि ट्राई करने होते हैं, टेस्ट करने होते हैं, उसी के बाद फिर आप उसे अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि देखिए टेस्ट होता है ना, जैसे मान लीजिए कोई भी दवाई है, अब देखिए मान लीजिए मैं कोरोना वैक्सीन की एग्जांपल लेता हूँ। कोरोना वैक्सीन देखिए मार्केट में आई कितनी देर बाद, है ना। तो कोरोना वैक्सीन आने में इतना टाइम क्यों लगा? क्योंकि देखिए उसे पहले क्या है, उसे टेस्ट किया गया है ना, पहले ट्राई ट्रायल किए गए, फिर टेस्ट किया गया, कुछ कमियां थी तो उसे दूर किया गया, वो चीज़ें।
The result और information that we get through scientific methods can be use to develop concept and theory of their own. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है, जो रिजल्ट आता है इसका, वो किसके ज़रिए है, साइंटिफिक मेथड के ज़रिए है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल फिर से लेता हूँ कोरोना वैक्सीन की। अब देखिए कोरोना वैक्सीन जब मार्केट में आई तो उससे पहले क्या था, बहुत सारे टेस्ट हुए, बहुत सारे ट्राई हुई, बहुत सारे साइंटिफिक मेथड हुए, है ना। अब ऐसा तो है नहीं है कि वैसे ही बाज़ार में मार्केट में दवाई उतार दी, उसका पता नहीं चला फैक्ट क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, ऐसा नहीं है। अब देखिए जो भी इन्फॉर्मेशन है, जो भी रिजल्ट है, उसमें जो भी चीज़ बताई जाती थी वो साइंटिफिक मेथड के तौर पे इस्तेमाल होती है। यानी कि आपने जो साइंटिफिक मेथड इस्तेमाल किया है क्या वाकई वो वैलिड है, उस चीज़ के वैलिड, उस चीज़ के लिए वैलिड है, तभी वो मानी जाती है। अब जैसे मान लीजिए research कोई करनी है, है ना, आपको देखना है कि इंसान जो है वो बूढ़ा कभी ना हो, है ना, तो उसमें क्या है कि आपको research करना होता है कि इंसान की उम्र कैसी लंबी हो, है ना, बहुत सारी बीमारियां हैं, उसका इलाज कैसे ढूंढा जाए। अब देखिए जैसे एड्स है, कैंसर है, इसका इलाज नहीं है, लेकिन क्या है कि इसको फिर से यहाँ पे से research किया जा रहा है कि इसे कैसे दूर किया जाए। बहुत सारी ऐसी साइंटिफिक जो बीमारियाँ हैं इंसान की, तो उसे दूर कैसे किया जाए, ये इसमें देखा जाता है, है ना, research में। research क्या है कि बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। आप जे आर एफ होल्डर हैं, आप किसी पी एच डी, आप किसी यूनिवर्सिटी में पी एच डी करते हैं, तो आपको भी इसमें देखिए research करनी होती है ना, तो आपको एक टॉपिक दिया जाता है तो आपको उसको उसके बारे में क्या है पढ़ना होता है। सो देखिए research develops concept, principle and theory. अब देखिए जो research है वो क्या करते हैं, वो कंसेप्ट को डेवलप करते हैं, प्रिंसिपल होते हैं इसके और थ्योरी होती है। अब देखिए जो research है तो उसमें आपको कंसेप्ट दिए जाते हैं कि ये चीज़ किस पे बेस्ड है, है ना, कंसेप्ट क्या है कि आप किसके ऊपर research करने जा रहे हैं, उसका मीनिंग क्या है, उसके प्रिंसिपल्स क्या है, आप किस चीज़ को अपना रहे हैं, उसकी थ्योरी फिर आपको लिखनी पड़ती है कि आपने ये research ऐसे की, आप इस गांव में गए, आप इस शहर में गए, आपको पूरा वो लिखना पड़ता है। जब भी आप research करते हैं आपको थीसिस जमा करवानी होती है, तो वो पूरा थ्योरेटिकल पार्ट होता है। research ऐसे नहीं कि आपने research कर लिया और अपने दिमाग में उठा लिया, आपको क्या है वहाँ पे लिखना पड़ता है कि आपने ये चीज़ें की हैं। अब देखिए मार्केट में जो भी बुक्स आती हैं किसी भी राइटर की हैं, तो वो क्या है वो research के द्वारा ही आती हैं, यानी कि बहुत सारी चीज़ों को फैक्ट इकट्ठा किया जाता है, वो सही हो उसी के द्वारा फिर वो बुक्स मार्केट में आती है। आप देखिए मान लीजिए आप U G C NET paper one paper two की बुक लेते हैं, वो research के द्वारा ही मार्केट में आती है।
इसलिए यानी कि जो आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग सारे टॉपिक उसमें इंक्लूड होते हैं, वो काफ़ी research के द्वारा आते हैं। Research information is use to take accurate decision. अब देखिए research इन्फॉर्मेशन क्या है, इसमें एक्यूरेट डिसीजन होते हैं। एक्यूरेट डिसीजन मतलब जो चीज़ के बारे में आप पढ़ रहे हैं या जो चीज़ के बारे में आप जान रहे हैं वो चीज़ एक्यूरेट है। हम कहते हैं कि इंडिया की जो आबादी है, जो पॉपुलेशन है, वो 130 करोड़ है, है ना। तो ये एक्यूरेट डिसीजन कैसे है, क्योंकि इसे देखा गया है। आप देखिए होती है ना जनगणना, सेंसस होता है हर साल और हर 10 साल के बाद। जैसे देखिए लास्ट 2011 में हुआ था, अभी 2021 में सेंसस आएगा, है ना। तो इसमें पता चलेगा कि हमारे भारत की आज़ादी, जो भारत की आबादी कितनी है, इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है। तो ये एक्यूरेट डिसीजन यहाँ पे लिए जाते हैं, है ना। यानी कि जो भी टॉपिक है आप वो पढ़ रहे हैं या जो भी चीज़ें हैं वो आप कर रहे हैं, तो उसके बारे में क्या है, एक्यूरेट डिसीजन आते हैं किससे, research से। research से ये पता चलता है कि हाँ ये चीज़ ऐसी है या ऐसी क्यों है, है ना, वो चीज़। It is based on the work of other. अब देखिए ये किसके ऊपर बेस्ड है, दूसरों के काम के ऊपर। दूसरों का काम मतलब, अब देखिए जैसे कि आप देखिए कि मान लीजिए आप कोई किताब पढ़ रहे हैं, है ना, आपने कोई टॉपिक पढ़ा, अब आपने तो लिखा नहीं है, वो लिखा किसने, दूसरे ने, है ना। आप मान लीजिए Paper 1 की बुक पढ़ रहे हैं, लेकिन आपने वो लिखी नहीं है, वो लिखी है दूसरे राइटर ने। लेकिन जब आप उसे पढ़ते हैं आपको लगता है कि इसमें बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारे स्पेलिंग मिस्टेक हैं, आप वो सही करते हैं, बहुत सारा डाटा इसमें दिया ही नहीं गया है। तो आप क्या करते हैं, फिर उसे गूगल पे, यूट्यूब पे, अन्य बुक से क्या है, बाकी बुक से आप उसे सर्च करते हैं। तो उससे क्या होता है कि फिर अपने आप खुद से नोट्स बनाते हैं। तो उससे क्या है कि वो आपकी research तो हो गई, लेकिन आपने जो काम तो दूसरों का पकड़ा ना, यानी कि देखिए जो वर्क्स तो दूसरों का हुआ, लेकिन आपने क्या किया उसे, आपने उसे मॉडिफाई कर दिया, है ना, वो चीज़। तो इसलिए ये काम किसका है, दूसरों का। It can be replicated and doable. अब देखिए ये रेप्लिकेट भी है और ये डूएबल भी है, यानी कि ये इसे ये काम जो है करने के लिए भी है और ये क्या है, दोहराए भी जाते हैं। अब देखिए जैसे मान लीजिए कि मैं आपको कहता हूँ कि ये जो चीज़ें हैं, है ना, ये रेप्लिकेट करती हैं। रेप्लिकेट का मतलब आप सिंपल सा ये मान के चलिए कि जिसे हम कहते हैं ना आंसर्स कर दिया जाता है, है ना, वो चीज़। यानी कि आप इस चीज़ को क्या है कि आप इसे जैसे मर्जी आप इसे घुमा फिरा सकते हैं। मतलब कि जैसे मान लीजिए आप किसी टॉपिक के ऊपर जा रहे हैं तो आप उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं, है ना, आप उसी टॉपिक को आगे करते हैं। ऐसा नहीं कि आपने वो टॉपिक काट के आग से अपनी तरफ से कुछ शुरू कर दिया। आप क्या करते हैं कि जहाँ पर research ख़त्म होती है उसे आगे आप कुछ नया ऐड करने की कोशिश करते हैं, वो चीज़।
It is generalizable to other setting. अब देखें यहाँ पे क्या है कि अदर सेटिंग्स में यहाँ पे क्या है कि आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें करते हैं, है ना, जो आपके research में काम आती हैं। अदर सेटिंग मतलब कि बहुत सारी देखिए इसमें चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए कि आपको, जैसे आपने मान लीजिए पहले research की, फिर आपने उसमें देखी क्या क्या कमियाँ उसे दूर किया, आपके पास किन चीज़ों की ज़रूरत है, आपने वो चीज़ की, आपके पास टाइम है, आपके पास पैसे हैं, है ना, वो चीज़, ये सारी चीज़ क्या है, ये जनरलाइज होती हैं। यानी कि अदर सेटिंग्स क्या है, आपको research करनी है, आपको अपना काम करना है, लेकिन उसके लिए क्या है, आपको बाकी चीज़ों की ज़रूरत करती है जो बेसिक चीज़ें होती है ना, वो चीज़। It is based on some logical, rational and tied to theory. अब देखिए ये किसके ऊपर बेस्ड है, ये सम लॉजिकल, रैशनल और थ्योरी। अब देखिए लॉजिकल क्या है, यानी कि जो भी चीज़ आप बता रहे हैं बिल्कुल लॉजिकल है, यानी कि जिस चीज़ के ऊपर आपने research किया है वो लॉजिकल है, लॉजिक है उसके पीछे। अब देखिए जैसे हम कहते हैं कि जो इंडिया है वो इंडिपेंडेंट हुआ, यानी कि आज़ाद हुआ 1947 में। अब ये हवा में बात नहीं है, ये क्या है, वाकई हुआ है, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है, है ना। लॉजिक बहुत बड़ा, आप जब हिस्ट्री पढ़ेंगे आपको पता चलेगा उसमें, है ना, कि बहुत सारे फ्रीडम फाइटर थे, ऐसे करके वो चीज़। तो कोई भी चीज़ हो उसके पीछे लॉजिक है। हम कहते हैं कि जैसे जैसे आप देखेंगे कि जो बारिश होती है उससे पहले क्या है, मौसम ख़राब हो जाता है, है ना। तो लॉजिक है, अगर आप मौसम ख़राब देखेंगे आपको लगेगा वेदर अगर आपको सही नहीं लगेगा तो आप कहेंगे हाँ बारिश होने वाली है, तो बारिश होती है, तो उससे क्या है कि वो लॉजिक है उसके पीछे। कोई भी चीज़ हो उसके पीछे क्या है, लॉजिक ज़रूर होता है। तो research इसी के ऊपर बेस्ड है। इट जनरेट्स न्यू क्वेश्चन और इज़ साइक्लिक इन नेचर. अब देखिए इसे नए नए क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इसे नए क्वेश्चन आते हैं। नए क्वेश्चन क्या है कि जैसे देखिए कि बहुत सारे नए क्वेश्चन, नए क्वेश्चन जैसे मान लीजिए आप कोई research करने जा रहे हैं, आपने research की, लेकिन देखिए आपके सामने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आ गए जो आपके research के अंदर थे ही नहीं, या आपके research में जब आपने एक चीज़ को पकड़ के चला, आपके सामने बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ गई, है ना, वो चीज़। तो क्या है, नए नए क्वेश्चन आपके सामने आते हैं। आपने एक क्वेश्चन का आंसर ढूंढा, फिर आपके सामने दूसरी नई चीज़ आ गई। इट इज़ इंक्रीमेंटल, ठीक है, इट इज़ इंक्रीमेंटल. अब देखिए इसका मतलब हम समझते हैं इंक्रीमेंटल का। आप देखिए कि इंक्रीमेंटल को अगर मैं हिंदी में कहूँ तो, तो इसे कहते हैं, जैसे हम कहते हैं ना किसी चीज़ में क्या है कि वृद्धि हो जाती है, इंक्रीज होना, है ना, वो चीज़, वो क्या है, इंक्रीमेंटल। हिंदी में ऐसे मैं कह देता हूँ कि वृद्धि, ठीक है, या इंग्लिश में ही इसे कहते हैं इंक्रीज करना।
ठीक है, इंक्रीज। तो ये क्या है, ये इंक्रीमेंटल है। ये क्या है, ये इंक्रीज होती है। देखिए जैसे आप इसमें कुछ चीज़, जैसे आपके पास कोई टॉपिक है, है ना, आपके पास इंडिया चाइना का रिलेशन का टॉपिक है, तो आपने क्या किया, कुछ चीज़ों को काट दिया, अपनी तरफ से कुछ ऐड कर दिया, तो वो क्या है कि वो चीज़ इंक्रीज़ हो जाती है, है ना। वो चीज़ आपने नई चीज़ ऐड की, वो इंक्रीज़ हो गई। It address directly और indirectly some real problem in the world. अब देखें यहाँ पे क्या है कि बहुत सारी चीज़ें क्या है कि चाहे डायरेक्टली हो चाहे इनडायरेक्टली हो, लेकिन वो आपकी जो रियल लाइफ की जो प्रॉब्लम है, जो रियल वर्ल्ड की प्रॉब्लम है, उसे कनेक्ट करती है, है ना। रियल वर्ल्ड की, जैसे मान लीजिए आपने research किया, वो कहीं ना कहीं दूसरों से क्या है, उनकी जो रियल प्रॉब्लम है उससे क्या है, वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कनेक्ट हो जाती है वो चीज़। अब देखिए role of research in different fields. अब देखिए डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में इनकी जो क्या रोल है वो देखिए। The role of research has been gaining importance over a time as it promotes the development of logical habits of thinking and organization and help in problem solving. It is important in every sphere of life. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो research है उसका रोल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या है कि जो भी चीज़ें सीखते हैं, अब देखिए लॉजिकल हैबिट्स है, है ना, यानी कि जो भी हम चीज़ें सीख जो सोचते हैं तो उससे क्या है, हमें प्रॉब्लम सॉल्विंग की हेल्प होती है। अब देखिए जैसे मान लीजिए कि मैं आपको कहता हूँ कि हमें कुछ research करनी है। अब research देखिए उसको क्या है कि बहुत सारा टाइम लगता है, बहुत सारी हमारे दिमाग के अंदर चीज़ें होती हैं, है ना। तो जब हमारे अंदर कोई चीज़ हो, जब हम सोचते हैं कि ये चीज़ ऐसे होनी चाहिए, वो चीज़ ऐसे होनी चाहिए, तो हमारे अंदर क्या है, बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो उसका सोल्यूशन करना ज़रूरी है। आप परेशान होते हैं कि आपने नोट्स, जो आपके पास नोट्स हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन आप उसे अच्छा बनाना चाहते हैं, तो क्या करेंगे कि आप खुद के नोट्स तैयार करेंगे, है ना। तो वो क्या है कि जो आपके दिमाग में जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व होगी, लेकिन कैसे सॉल्व हुई, वो research के द्वारा सॉल्व हो गई। तो ये क्या है, लॉजिकल हैबिट्स है थिंकिंग की। अगर आपके पास देखिए थिंकिंग की हैबिट है तो आप इसे आसानी से कर पाएंगे। All government policies are formulated after a research regarding specific problem to be addressed considering alternative policies and examine their consequences so as to choose the best available policy. It is considered necessary to avoid waste wastage of nation resources by their efficient allocation. अब देखें यहाँ पे क्या है कि जितने भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, है ना, चाहे वो किसी के ऊपर भी हो, वो सारी research के बाद ही आती हैं, है ना। आप देखिए कि ये कहते हैं ना, जैसे मान लीजिए कहते हैं कि हमें सब्सिडी देनी है, है ना, सब्सिडी देनी है, मान लीजिए किसान को सब्सिडी देनी है, गरीब लोगों को सब्सिडी देनी है, एलपीजी गैस की सब्सिडी देनी है, तो research करते हैं। ये कहते हैं, देखते हैं कि मान लीजिए एलपीजी गैस की सब्सिडी देनी है, जो आते हैं ना अकाउंट में पैसे आते हैं, जैसे मान लीजिए आपने सात सौ रुपये का सिलेंडर लिया है ना, आपके अकाउंट में सौ डेढ़ सौ रुपये वापस आ गए, तो वो क्या है, सब्सिडी, है ना। ये कहते हैं हमें सब्सिडी देनी है, लेकिन वो research करते हैं हमारे देश में कितने लोगों के पास गैस सिलेंडर है, है ना, किसने कितने लोगों के पास बैंक अकाउंट है, तो उनके अकाउंट में आएगी वो चीज़। तो देखिए ये जो स्पेसिफिक प्रॉब्लम होती है, जैसे मान लीजिए कि अब बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम है, जैसे हमारे देश में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, उसके लिए पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, उनको एग्जामिन किया जाता है कि पहली बात तो प्रॉब्लम है क्या, अगर प्रॉब्लम है तो उसे दूर कैसे किया जाए, तो पूरा research होता है वहाँ पे। जब भी गवर्नमेंट कोई पॉलिसी बनाती है, है ना, तो वो चीज़ जैसे देखिए डिजिटल, है ना, डिजिटल इंडिया किया गया, है ना, तो उसमें क्या है कि ये देखा गया कि प्रॉब्लम कहाँ है। आप देखिए जैसे ugc net के एग्ज़ाम की बात करते हैं, पहले ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था, इसका जो रिज़ल्ट था वो तकरीबन एक से दो महीने बाद आता था पहले जब ऑफलाइन था, लेकिन जब से ऑनलाइन हो गया इसका रिज़ल्ट आता है पंद्रह दिन के अंदर। तो ये पहले research किया गया, कहाँ पे दो महीने कहाँ पे पंद्रह दिन, है ना, पहले research किया गया कि कैसे किया जाए, फिर ऑफलाइन से क्या किया, ऑनलाइन शिफ्ट कर दिया। यानी कि गवर्नमेंट की जितनी देखिए पॉलिसी है, चाहे वो किसी के लिए भी हो, है ना, तो वो आफ्टर research के ही द्वारा आती है कि ताकि बेस्ट पॉलिसी जो है वो अवेलेबल करवाई जाए और जो देश के जो नेश जो रिसोर्सेज हैं उसका वेस्ट भी ना हो, है ना, वो चीज़। अब देखिए जैसे जब आधार कार्ड आया था, है ना, जब आधार कार्ड आए थे तो आधार कार्ड के टाइम पे क्या था कि आप देखिए अभी भी आधार कार्ड में अपडेशन चलती है, कभी कहते हैं आप उसमें पूरा डेट ऑफ बर्थ भर दीजिए, है ना, पूरा डेट ऑफ बर्थ आप वहाँ पे भरिए, क्योंकि देखिए वहाँ पे पूरा डेट ऑफ बर्थ नहीं होगा। अब आता है डेट ऑफ बर्थ भरिए वहाँ पे, अब ये चीज़ ऐड करिए, मोबाइल नंबर लिंक करिए। देखिए अगर ये पहले अच्छे से research की गई होती, है ना, पहले अगर अच्छी research की गई होती तो इससे क्या था, जो पॉलिसी अच्छी निकल के आती और वेस्टेज ना होती। देखिए बहुत सारा पैसा खर्च होता है इसके अंदर, वो भी बच जाता और बहुत सारी चीज़ें आती, है ना, वो चीज़। इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, अभी सोच समझ के सारी चीज़ों को तभी लॉन्च करती है कि ताकि वेस्टेज ना हो और एक अच्छी पॉलिसी निकल के आए, वो किससे होती है, research से।
सो देखिए research can be also can also be used to evaluate the consequences and effectiveness of policies after implementation. अब देखिए ये जो research है ये देखिए एवलेट की जाती है, इसकी कॉन्सिक्वेंसेस इसकी इफेक्टिवनेस की जाती है इम्प्लीमेंटेशन के द्वारा। जब देखिए इम्प्लाई कर दे, जैसे मान लीजिए आपको आधार कार्ड का मैंने एग्जांपल दिया ना, आधार कार्ड को देखिए इम्प्लीमेंट कर दिया, उसके बाद इसे एवेल्युएट किया गया कि ये सही था कि नहीं, उसमें पाया गया देखिए research में बहुत सारी कमियां हैं, है ना। आधार कार्ड में देखिए बहुत सारी कमियां हैं, कभी उसमें मोबाइल नंबर लिंक नहीं है वो लिंक करवाना पड़ेगा, फिर उसमें क्या है कि उसमें पूरा डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें उसमें की गई है ना। जब भी research सफल है कि नहीं है उसे एवेल्युएट किया जाता है इम्प्लीमेंटेशन के बाद। सो देखिए यहाँ पे research has its special significance in solving various problem of business and industry as the result assist in taking business decision. अब देखिए जो research है वो बहुत सारी बिजनेस की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करते हैं, जैसे इंडस्ट्रीज है, है ना। जब भी देखिए बिजनेसमैन कोई भी डिसीजन लेते हैं, बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व करते हैं research के द्वारा। जैसे मान लीजिए मैं बात करता हूँ जियो की, है ना, जिन्होंने देखिए फ्री में क्या किया था 2016 में फ्री में जो सिम कार्ड प्रोवाइड करवाए थे। तो इससे क्या था कि उन्होंने, उनका टारगेट था कि 10 करोड़ जो कस्टमर है वो अपनी तरफ खींचे जाए। तो उन्होंने research किया कि कैसे खींचे जाए, क्योंकि देखिए मार्केट में पहले ही फोर जी जो एयरटेल के पास था, फिर उन्होंने क्या किया, एयरटेल के जो पैक थे वो बहुत कॉस्टली थे, तो उन्होंने research किया कि पैक बहुत महंगे हैं, लोग ये लोग लेंगे नहीं, इसलिए फ्री में उन्होंने कर दिया। तो 10 करोड़ के बजाय उनके पास 20 करोड़ के आसपास कस्टमर आ गए। तो ये क्या था, उनकी जो प्रॉब्लम थी वो क्या है वो सॉल्व हुई, उन्होंने अपनी तरफ कस्टमर को खींचा। इनकी बिजनेसमैन के पास क्या है, देखिए इंडस्ट्री जो है वो उसमें बहुत सारे बिजनेस के डिसीजन लिए जाते हैं, है ना, वो research के बाद ही होते हैं। It help scientist in studying social relationship and find answer to social problem. It can be good career path for student to attain high position, a source of livelihood for professional in research methodology. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ये जो साइंटिस्ट की हेल्प करते हैं, है ना, जैसे देखिए कि समाज का रिलेशनशिप कैसा है, है ना, सोशल रिलेशनशिप कैसा है, उसे जानना ज़रूरी है। सोशल प्रॉब्लम्स क्या है, ये एक साइंटिस्ट के लिए ज़रूरी है। सो देखिए होता है ना हमारे सोशल प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे क्या है, एजुकेशन अच्छी नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट है, है ना, वो चीज़ें। तो ये क्या है, इसके प्रॉब्लम जो है ये कैसे पता चलेंगी, ये पता चलेंगी research के द्वारा। अब देखिए ये बहुत सारे स्टूडेंट, जैसे देखिए मान लीजिए आप जेआरएफ करते हैं तो आपके लिए एक गुड गुड करियर पाथ है, एक अच्छा आपके लिए सोर्स है कि आप इसमें क्या है अपना करियर बना सकते हैं research में, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप जेआरएफ करते हैं, आप पीएचडी करते हैं, तो आप एज ए साइंटिस्ट के तौर पे क्या है कि आप इसमें research को अपना प्रोफेशन बना सकते हैं। क्योंकि देखिए गवर्नमेंट को बहुत सारी पॉलिसीज़ चाहिए होती हैं, बहुत सारी देखिए इंडस्ट्री को ये research की ज़रूरत होती है, तो आपको भी करियर आपका बन जाएगा और उनकी भी हेल्प हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें किसमें आएंगी, research में। It provides an outlet for new ideas and insights to philosopher and thinker. For literary men and women, research is a mean for development of new style and creative work, and for analyst and intellectual to assist in the formulation of new theories. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ये न्यू आइडिया और ये थॉट होते हैं किसके, फिलोसफर। अब देखिए जैसे फिलोसफर्स हैं, थिंकर्स हैं, है ना, तो ये क्या है, चाहे वो आदमी है, चाहे वो औरत है, चाहे वो मैन है, चाहे वो वुमेन है। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि नए नए स्टाइल आते हैं। अब देखिए जो लेडीज़ है उनके लिखने का स्टाइल अलग होगा, मैन के लिखने का स्टाइल अलग होगा, ठीक है। इससे क्या है कि ये देखिए नया नया स्टाइल आएगा निकल निकल के, हर एक जो पर्सन, हर एक थिंकर है उसका स्टाइल अलग है लिखने का।